Hey you all, welcome to mentor engineer, this is Sushant, today I am going to discuss JEE Advance 2019 response sheet was released, so let's start the video, जैसे आप लोगों को मालू होना चीए कि IIT Arurki ने release कर दिया response sheet को online mode में और उसका जो website portal है वो आपका jEEadvance.ac.in है और जो दूसरी website है वो आपकी है cportals.jEEadvance.ac.in इस website की link मैं आप लोगों को description box में दे दूँगा अब आते हैं next point में candidate जो है वो चेक कर सकते हैं अपने sheet को login portal से और जो भी candidate इस exam में appeared हुए है उनको email के थुरू और sms के थुरू वो link दे दी जाएगी और जो इसका जो starting आने के release time है वो आपका 4.30 pm से start हो जाएगा और जो response sheet है वो आपका 4th of June तक जो है आप उस अफलेबल रहेगा उस तारीक तक आप लोग उसको download कर सकते हैं और जो jwe advance का जो result है वो आपका 14th of June को release हो जाएगा तो यह कुछ बाते थी अब आते हैं how to download response sheet आप response sheet को कैसे download करते हैं मैंने आप लोगों को official website बता दिया है आप उसमें सबसे पहले वहाँ पर visit करिए फिर वहाँ पर आपको एक response sheet की link रहे दी रहीगी आप उसको click करिए जैसी आप click करेंगे तो आपसे logging ID मंगेगा logging ID में आपका क्या करहेगा आपका registration number रहेगा DOB रहेगा date of birth रहेगा contact number रहेगा और आपका email address रहेगा वो सबको एक एक करके आपको fill करना है एंटर करना है फिर आपको आपके screen में जो है response sheet दिखेगी अपियर होने लगेगी आप उसको download कर लिजए और यह जो response sheet है यह आपको PDF के form में रहेगी इसको आपको as a reference के लिए future reference के लिए आप इसको क्या करिएगा save करके रखिएगा अपने पास तो यह बात ही how to download response sheet अब आ चैन रखना है तो सबसे पहला point है if you find any error in candidate response sheet then you can challenge it अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई भी error दिखते है तो आप उसको challenge कर सकते है चैलेंज करने के लिए आपको क्या करने कोड़े they give the facility to seek review of the machine read response जैसे कि आप लोगों को मालूम होना चीए कि यह पूरा का पूरा online mode है और machine read response है तो आप उसको challenge कर सकते है फिर उसके बाद जो अगर third point जैसे आते है अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई भी mismatch लगता है response sheet में तो आप higher authorities को उसको review करना है और उस चीच को submit कर देना online mode में अगर आपको किसी भी type के कोई भी question में अगर आपको error रखते है और उसको 19 के response sheet की अगर इसके अलाबा भी आप लोगो किसी भी प्रकार का कोई doubt लगता है इस वीडियो में तो आप लोगो मेरे को comment कर देजेगा उसका मैं आप लोगो को reply दे दूँगा तो फिल हाल के लिए वीडियो में इतना ही था अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीड तक ले थेंगा